स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर आप Mutual Funds के अंदर एक ऐसे plan की तलाश में हैं जहां पर रिस्क कम हो और पैसा भी स्मॉल कैप कैटेगरी और मिड कैप कैटेगरी में निवेश किया गया हो, उसके बावजूद भी फंड का रिटर्न काफ़ी अच्छा हो और रिस्क स्मॉल कैप के मुकाबले काफ़ी कम हो, अगर आप एक ऐसे plan की तलाश में हैं तो यहाँ पर इस वीडियो में आज हम एक ऐसे ही plan की बात करेंगे जहाँ पर पैसे को मिड कैप और स्मॉल कैप के अलावा एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट में भी निवेश किया गया है जहां पर आपके पैसे पर रिस्क कम है और आपको प्रॉफिट काफ़ी अच्छा मिल सकता है। यानी कि आप जो भी पैसा निवेश करेंगे उसमें से आपका जो पैसा होगा उस पर जो रिस्क है, अगर हम उसकी बात करें सिर्फ 70% पैसे पर ही रिस्क होगा, बाकी के 20-22% पैसे पर आपको रिस्क नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये पोर्टफोलियो ऐसा है फंड का जिसमें स्मॉल कैप, मिड कैप के अलावा डेट फंड के अंदर भी पैसे को निवेश किया गया है। इससे दोस्तों ये होता यह है यहाँ पर कम रिस्क के साथ आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और दोस्तों पिछले कुछ सालों में ऐसे plan काफ़ी पॉपुलर हुए हैं जिसमें हम मल्टी कैप कैटेगरी या फिर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के फंड को भी कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये फंड इन दोनों ही कैटेगरी से बिल्कुल अलग है और यहाँ पर पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम फंड की बात करें तो रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त मिला है और ऑल टाइम में इस फंड ने जो रिटर्न है वो दिया है 18.52% का, जबकि लास्ट 5 ईयर की बात करें तो फंड का रिटर्न 24%, लास्ट 3 ईयर में 23%, लास्ट 1 ईयर में 48% और 6 मंथ में फंड ने 17% से ज़्यादा रिटर्न दिया है। और दोस्तों फंड है बैंक ऑफ इंडिया का mid cap, small cap equity and debt fund direct plan growth, यानी कि यहाँ पर पैसे को mid cap, small cap equity के अलावा डेट फंड में भी निवेश किया गया है, जिससे दोस्तों लगातार इस फंड के अंदर जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त मिला है और रिस्क यहाँ पर आपको स्मॉल कैप और मिड कैप के मुकाबले काफ़ी कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपका टारगेट है इस plan में लमसम पैसे निवेश करने का, अगर आप सोचते हैं कि आपको बैंक एफडी की जगह कोई एक ऐसा ऑप्शन मिले जिसमें रिस्क कम हो और आपको प्रॉफिट काफ़ी अच्छा मिल जाए और आप 2.5 लाख रुपए निवेश करना चाहते हैं, यहाँ पर आपको 18% का ही रिटर्न मिल जाता है जो कि फंड का भी रिटर्न है। और आप यहाँ पर 6 साल के लिए 2.5 लाख रुपए को निवेश कर देते हैं तो दोस्तों इससे आप छह लाख चौहत्तर हजार रुपए का फंड बनाएंगे और इस पे रिटर्न 4,24,000। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं यहाँ पर 12 साल के लिए तो 2.5 लाख रुपए का निवेश करके आप अट्ठारह लाख पच्चीस हजार रुपए का फंड बनाएंगे, इसमें पंद्रह लाख इकहत्तर हजार रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं यहाँ पर 18 साल के लिए तो 2.5 लाख का निवेश करके आप उनचास लाख अट्ठारह हजार रुपए का फंड बनाएंगे, इसमें छियालीस लाख अड़सठ हजार का रिटर्न होगा। लेकिन 24 साल के अंदर आपको कंपाउंड रिटर्न का बेनिफिट मिलेगा और यहाँ पर 2.5 लाख रुपए का निवेश करके आप एक करोड़ बत्तीस लाख सतहत्तर हजार दो सौ बावन रुपए का फंड बनाएंगे, इसमें एक करोड़ तीस लाख रुपए का रिटर्न आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम 30 साल की बात करते हैं तो दोस्तों आपको जबरदस्त बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पर आप 2.5 लाख रुपए का निवेश करके तीन करोड़ अट्ठावन लाख बयालीस हजार छह सौ साठ रुपए का फंड बनाएंगे, इसमें तीन करोड़ पचपन लाख रुपए से ज़्यादा आपको रिटर्न मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों इस plan के अंदर अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर फंड का जो पैसा है वो 76% पैसा इक्विटी के अंदर निवेश किया गया है। इसमें स्मॉल कैप और मिड कैप कैटेगरी के स्टॉक शामिल हैं। इसके अलावा 20% पैसा डेट फंड में डाला गया है, यानी इस पैसे पर आपका बिल्कुल भी रिस्क नहीं है। अगर हम पोर्टफोलियो की बात करें तो कुल मिलाकर 74 स्टॉक शामिल हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें Jindal stainless steel, oil India, Indus tower, Indian railway finance corporation, Castrol, Uno Minda, Indian bank, यानी कि दोस्तों ऐसे स्टॉक जिनके अंदर काफ़ी अच्छी आपको ग्रोथ मिल सकती है, उन्हीं के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस अभी सिर्फ थर्टी एट रुपीज़ है, यानी कि लमसम अगर आप आज पैसा निवेश करते हैं तो आपको इसी प्राइस के हिसाब से यूनिट लॉट की जाएंगी। फंड की रेटिंग शानदार फोर है और दोस्तों फंड का यूएम अभी काफ़ी कम, सिर्फ सात सौ चौबीस करोड़ रुपए है। दोस्तों फंड का यूएम अगर कम होता है तो यहाँ पर फंड के अंदर कम रिस्क के साथ आपको प्रॉफिट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। जबकि दोस्तों फंड के अंदर अगर हम मिनिमम की बात करें तो आप लमसम में पाँच हज़ार रुपये मिनिमम निवेश कर सकते हैं। लेकिन Mutual Funds के अंदर अगर हम खर्चे एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो दोस्तों ये भी हम साथ के साथ चेक कर लेते हैं। इस फंड का एक्सपेंस रेशियो 1.19% है। लेकिन अगर हम रिस्क की बात करते हैं तो फंड का रिस्क कम है क्योंकि यहाँ पर फंड का बीटा 0.75 है। दोस्तों फंड का बीटा अगर कम होता है तो यहाँ पर एक से कम होने के बाद फंड में रिस्क कम माना जाता है। यहाँ पर ज़्यादातर पैसा फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर और यहाँ पर सॉवरेन बॉन्ड्स के अंदर डेट फंड में ज़्यादातर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों mutual fund plan के अंदर जब भी हम लमसम पैसे निवेश करते हैं और हमारा टारगेट होता है कि हम बैंक एफडी से ज़्यादा रिटर्न हासिल कर लें और रिस्क भी हमारे पैसे पर कम हो, तो दोस्तों आपको बैंक ऑफ इंडिया का ये बेहतरीन फंड मिल जाता है, जहां पर आप पैसे को निवेश करके एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर लेते हैं। Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म में करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट होता है लॉन्ग टर्म पैसे निवेश करने का तो यहाँ पर आप कम पैसे निवेश करके भी एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर लेते हैं। Mutual fund SCHEME से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।